आप तेक रहे हैं लाइफ टूड़े नीज आपकी बुलंद आभाज मुझफर नगर में आज कलेक्टेट पैसर के सभागार कक्षमा जिला अधिकारी सैलबा कुमारी जे ने फीस स्ट्रक्शर के संबन्द में मीटिंग की इस मीटिंग में D.I.O.S. और C.D.O. के साथ साथ मुझफर नगर के मुख्य स्टूलों के पिरधाना चारे भी मौझूद थे मीटिंग में जिला अधिकारी सैलबा कुमारी जे ने बताया कि गवर्नमेंट की तरफ से फीस स्ट्रक्शर को लेकर एक कमेटी बनी हुई है जिसकी अध्यक्ष जिला अधिकारी होता है इसमें D.I.O.S. और C.D.O. और कई मेमर्स मौझूद होते हैं फीस स्ट्रक्शर के संबंद में गवर्नमेंट के निर्देश हैं कि फीस के संबंद में हमारे पास कई शिकायते आती है इसको लेकर एक मेटिंग में हमने साफ साफ निर्देश दिया है जो बार बार फीस बढ़ाते हैं या कई और तरीकों के नाम पर फीस लेते हैं वह सब चीज़ें अब नहीं होंगी इन सबी चीज़ों को लेकर एक डेफसाइड भी बनाए गई है जिसमें फीस स्ट्रक्चर को लेकर गवर्मेंट के रूल बच्चों के माता पता भी देख सकेंगे जिससे उन्हें पता चल सकेगा कि फीस स्ट्रक्चर के क्या क्या गवर्मेंट नियम है इस मीटिंग में बसों की फीस, लैब की फीस वा यूनिफॉर्म को लेकर हर एक बिंदू पर बात होई है फीस स्ट्रक्चर को लेकर जो गवर्मेंट रूल से बाहर जाएगा उसके खिलाब तुरंत एक्शन लिया जाएगा मजब फान अगर से लाइफ टूड़े के लिए सम्माद दता रहित प्यागी की रिपोर्ट कर सो spoiler कर के ब्रच्राइटी के सास्थ मोगो ने इंस्ट्रक्चर चे दिया है तो बार बार फीस यह सब करते हैं और कई तरीके के नाम पे फीस लिया जाता है वो सब चीजह नहीं होगी उसमें हम लोगों है कि क्या-क्या गईडलाइन से उसको क्लारिटी के साथ इसमें ये इंस्ट्रक्शन उनके वेबसाइट में भी रहेगा और उनके नोटिस बोड में मतलब प्रॉपर फॉर्माट में उसमें लगाएंगे ताकि सभी पेरंस को पता चलेगा कि क्या है फी स्ट्रक्चर को ले करके क्या नियम है उसी को कम्प्लाइन्स स्कूल करेंगे और बसस को ले करके और लाब फीज और बाद कॉम्पोसिट फीज जो भी है उस अभी तरीके का बताया है प्लस राइट टू एडुकेशन में भी जो इनको लगाना है चिल्रन जो सोशल स्टेटर्स डिफरेंट स्टेटर्स से आते हैं उस संबंध में भी इंस्ट्रक्शन्स दिया गया है तो कम्प्लाइन्स और उनिफॉर्म को ले करके उनिफॉर्म ले करके भी काफी के लिए हैं तो वी हव ख्लारिफाइड जो भी इनका डाउट सा ख्लारिफाइड किये हैं और देविल कम्प्लाइवित गवर्मेंट रूल्स